2024 के चुनाव के बाद Narendra Modi जी एक बार फिर से प्राइम मिनिस्टर बनने वाले हैं, लेकिन इस बार उन्हें एक कोलिशन गवर्नमेंट चलानी पड़ेगी। अब इस गवर्नमेंट में जो मुख्य घटक आ रहा है वो टीडीपी और जनता दल यूनाइटेड है। बहुत लोगों को अब ये लग रहा है कि यार नीतीश जी कितने दिन तक प्रधानमंत्री का साथ देंगे, BJP के साथ रहेंगे, और उस सवाल के तहत अब ये जानने की कोशिश करते हैं नीतीश जी के इतिहास के बारे में, उनके BJP के साथ रिश्ते के बारे में, और ऐतिहासिक तौर से देखने की कोशिश करते हैं कब वो BJP के साथ आए, कब अलग गए और कैसे उनके चुनाव लड़ने की। तो शुरुआत होती है उन्नीस सौ छियानवे में। उसके पहले से भी दोनों पार्टीज थी। जनता दल यूनाइटेड 2003 में बनी है, लेकिन अलग अलग रूपों में थी, और जनता पार्टी में कहीं ना कहीं दोनों पार्टी का थोड़ा बहुत अस्तित्व मिलता है, दोनों नेताओं का अस्तित्व मिलता है। तो उन्नीस सौ छियानवे में जो Samata Party थी, उस पार्टी ने समर्थन दिया था Atal Behari Vajpayee जी की जो गवर्नमेंट थी उस समय बन रही थी, जो तेरह दिन की गवर्नमेंट बनी थी उस, और ये उन्नीस सौ छियानवे का मामला है। उसके बाद ये सरकार गिर जाती है, एक दूसरी सरकार आती है। फिर उन्नीस सौ अट्ठानवे का जो मामला है जहां पे NDA जीतता है, वहां पे भी Samata Party उसका समर्थन करती है, लेकिन ये भी सरकार गिर जाती है एक वोट से। फिर 1999 का वाकया है जब NDA सरकार जीतती है और लगातार पाँच साल वो सरकार में रहते हैं, तब Nitish Kumar जी वहां पे रेलवे मिनिस्टर रहते हैं। ये हम केंद्र की बातें कर रहे हैं। इसी बीच 1999 में वो बिहार में जीत के सीएम बनते हैं, लेकिन फिर नो कॉन्फिडेंस मोशन आता है और बाहर हो जाते हैं। फिर 2003 में जनता दल यूनाइटेड पार्टी बनाई जाती है। बहुत सारी पार्टीज को मिला के ये एक पार्टी बनती है जनता दल यूनाइटेड नाम से। तब से उसके पहले ये Samata Party के नाम से जानी जाती थी। फिर 2009 का जो इलेक्शन है उसके बारे में अगर हम बातें करें, तब BJP के साथ ये आते हैं, चुनाव लड़ते हैं और उस बार यूपीए की गवर्नमेंट बनती है जो मनमोहन सिंह जी दोबारा प्राइम मिनिस्टर बन के आते हैं। फिर बात आती है 2014। बिहार में बहुत कुछ चल रहा होता है, लेकिन उसके बाद हम याद करते हैं 2014 में जब मोदी जी को कैंडिडेट डिक्लेयर किया जाता है BJP और NDA की तरफ से, तब नीतीश जी इस बात से खफा हो जाते हैं और वो खुद को इस पूरे के पूरे अलायंस से अलग करने की कोशिश करते हैं। 2014 का मामला है ये। उसके बाद बिहार में 2015 को जो चुनाव होता है, उस चुनाव को अगर आप देखें तो 2015 का जो चुनाव था उसमें जनता दल यूनाइटेड, RJD और Congress मिलकर लड़ते हैं और बिहार में सरकार बनाते हैं। ये सरकार दो साल ठीक चलती है और 2017 को ये सरकार टूट जाती है। उस सरकार के टूटने के बाद 2017 में फिर ये सरकार बनाते हैं BJP के साथ मिलके और सरकार चलती है, वो 2022 तक चलती है, फिर टूट जाती है और फिर RJD और Congress के साथ मिलके ये सरकार चलाते हैं। और इस सरकार के दौरान ही जो अभी लास्ट उनके दिमाग में कहीं ना कहीं ये इंडिया गठबंधन और इस तरह के मामलों का पूरा का पूरा आता है, जिक्र आता है, वही इन सब चीज़ों की मीटिंग की शुरुआत करते हैं, सारी चीज़ें करते हैं। लेकिन जब मेन मौका आता है तो वो फिर NDA में शामिल हो जाते हैं और वहाँ से चुनाव लड़ते हैं। वहाँ से चुनाव लड़ने के बाद अभी जो हालत है वहाँ पे BJP के पास 240 सीट है, जनता दल यूनाइटेड जिसके पास पहले 16 सीट थी अभी 12 सीट। पहले उतना इंपॉर्टेंट रोल नहीं था क्योंकि तब कोलिशन की गवर्नमेंट नहीं थी, BJP के पास अकेले मेजोरिटी थी, लेकिन अभी इनके 12 सीट्स बहुत इंपॉर्टेंट हो गई हैं। तो इसकी वजह से अब बहुत सारे इंपॉर्टेंट मुद्दों पे कहीं ना कहीं BJP को कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा, जिनमें यूनिफॉर्म सिविल कोड पे तो इन्होंने समर्थन दिया है, लेकिन कास्ट सेंसस हो गया या अग्निवीर योजना हो गया या और भी मंत्रालय को लेके बहुत सारी बातें हैं जो अब लगातार न्यूज़ में चल रही हैं। और तो ये हिस्टोरिकल तौर पे अगर हम देखें तो रिलेशन को 1996, अठानवे, निन्यानवे, 2003, 2009, 2014, 2015, 2017, 2022, 2024, तो बहुत बदलाव नहीं है। अगर आप इस दौर में देखेंगे तो इस जो ऊपर वाली लिस्ट है उसमें इनका कंसिस्टेंट बिहेवियर है सपोर्ट का, लगातार इन्होंने NDA के साथ रह के काम किया है, एक घटक के तौर पे काम किया है। ज़्यादा बिहेवियर में बदलाव आया है 2014 के बाद, जहां पे 2014 में समर्थन नहीं करा है, फिर 15 में भी नहीं करा है, 17 में फिर समर्थन किया है, फिर 22 में खींच लिया है। तो ये अलायंस मेकिंग की जो एबिलिटी है उनकी वजह से काफ़ी इंपॉर्टेंट नेता हो जाते हैं। छोटा सा प्रेजेंटेशन था BJP और जनता दल यूनाइटेड के रिलेशंस के बीच में। इस बीच में बहुत सारे नेताओं का आना जाना भी रहा है पार्टी के विदिन से, बाहर से पार्टियों के ब्रेक होने का। तो ये है कहानी जनता दल यूनाइटेड और BJP के अलायंस।